दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक बताने जा रहा हूं जिसने यहाँ पे 377 रुपीस का डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। एंड आज की इस वीडियो के अंदर इसी स्टॉक की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा। बात करेंगे इसके फंडामेंटल्स की, फाइनेंशियल्स की, शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की एंड साथ ही साथ में बताऊंगा इसी धमाकेदार डिविडेंड को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट क्या होने वाली है। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पर भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों, अभी के भी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बताता हूं आपको कौन सा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक जिसने यहाँ पे पूरे 377 रुपीस का डिविडेंड अनाउंस करा है। दोस्तों, इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को स्टॉक की कुछ और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में बता देता हूं। तो आइए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं स्टॉक के पास्ट रिटर्न्स की। तो पास्ट वन ईयर के अंदर में स्टॉक 22.59% करेक्ट हो चुका है एंड काफी अच्छी बाइंग रेंज पे अभी हमें ये मिल रहा है। वहीं अगर हम बात करें स्टॉक के वन डे रिटर्न्स की, तो आज एक दिन के अंदर में अभी करंट मार्केट लाइव मार्केट के अंदर में 3.59% अप है इसी डिविडेंड न्यूज की वजह से। एंड वहीं अगर हम बात करें स्टॉक के करंट प्राइस की, तो करंटली 5551 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। इस स्टॉक की परफॉर्मेंस की बात करें तो जो इसका 52 वीक लो है वो 5202 रुपीस का है एंड वही जो 52 वीक हाई है वो 7395 रुपीस का है। तो स्टॉक अभी अपने 52 वीक लो की तरफ में मूव कर रहा है, जो कि अभी काफी अच्छा टाइम हो सकता है स्टॉक को परचेज करने के लिए। वहीं अगर हम बात करें कंपनी के फंडामेंटल्स की, तो इसकी जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो 12,000 करोड़ से ज़्यादा की है। वहीं अगर हम बात करें इसके पीई रेशियो की, तो सिर्फ 19.89 का है, जो कि काफ़ी अच्छा है PE ratio as compare to industry PE. वहीं अगर हम बात करें इसके पीबी रेशियो की, तो 9.67 का है, इंडस्ट्री पीई 29.58 का है। कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो सिर्फ 0.02 का है, जो कि ऑलमोस्ट इसे डेट फ्री कंपनी बना देता है। वहीं अगर हम बात करें कंपनी की आरओई रिटर्न ऑन इक्विटी की, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, 35.45% की है। एंड वहीं अगर हम बात करें कंपनी के ईपीएस की, तो 269.47 का है। कंपनी का डिविडेंड यील्ड यहाँ पे 3.38% का है। बुक वैल्यू 553.96 रुपीज़ की है एंड स्टॉक की जो फेस वैल्यू है वो यहाँ पे 10 रुपीज़ की है। तो ऑल ओवर कंपनी के फंडामेंटल्स तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है एंड कंपनी फंडामेंटली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। आइए अब बात कर लेते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे रेवेन्यू की 2017 से लेकर 2021 तक के डेटा की। तो 2017 में जब कंपनी का रेवेन्यू 2491 करोड़ का था, वहीं 2019 तक ये लगातार बढ़ता गया एंड 2019 के अंदर में 3071 करोड़ पे आ गया था। बट 2020 के अंदर में थोड़ा सा कम हुआ एंड 2902 करोड़ पे आया एंड 2021 के अंदर में थोड़ा सा रिकवर कर चुका है एंड 2957 करोड़ पे आ चुका है। वहीं अगर हम बात करें कंपनी के प्रॉफिट की, तो ये लगातार इंक्रीज होता आ रहा है 2017 से लेकर 2021 तक एंड जहां पे 2017 के अंदर में सिर्फ 326 करोड़ का था, वहीं 2021 के अंदर में कंपनी का जो प्रॉफिट था वो 944 करोड़ का था। तो कंपनी के प्रॉफिट में तो काफी ज्यादा अच्छी ग्रोथ आई है। अब आइए बात करते हैं कंपनी की नेटवर्थ की। तो जहां पे 2017 के अंदर में कंपनी की नेटवर्थ 2026 करोड़ की थी, वहीं 2019 तक ये लगातार बढ़ती गई एंड 2019 में 2442 करोड़ पे आ गई थी। बट 2020 में थोड़ी सी कम हुई एंड 2119 करोड़ पे आई एंड उसके अगले साल 2021 में फिर से थोड़ी सी इंक्रीज होकर 2226 करोड़ पे आ गई थी।
तो कंपनी के ऑल ओवर फाइनेंशियल्स की बात करें तो काफ़ी अच्छे हैं एंड कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे आए हैं। तो ऑल ओवर कंपनी के फाइनेंशियल्स मैं कहना चाहूँगा अच्छे हैं। अब आइए बात कर लेते हैं इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की। तो हमारे पास में लेटेस्ट डेटा है दिसंबर 2022 वाले क्वार्टर का, जिसके अकॉर्डिंग जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है कंपनी में वो 60.40% की है, रिटेल इन्वेस्टर्स की 13.39% की, अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस की 9.82% की होल्डिंग है, म्यूचुअल फंड हाउसेस के पास 9.40% एंड फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के पास में 6.99% की होल्डिंग है। तो कंपनी की जो शेयर होल्डिंग है जो काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिफाई है एंड काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात भी है। एंड इतनी ज़्यादा डाइवर्सिफाइड होने के बावजूद कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं 60% से ज़्यादा की कंपनी जो है अपने पास अभी भी होल्ड करते हैं। तो इस वजह से ऑल ओवर जो भी शेयर होल्डिंग पैटर्न है काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन जाते हैं। अब आइए बात कर लेते हैं स्टॉक के नाम की। तो कंपनी का नाम है सनोफी इंडिया लिमिटेड। कंपनी का करंट जो एनएसई का कोड है वो है S N O F I। And वहीं अगर हम बात करें कंपनी की ऑफिशियल अनाउंसमेंट की तो कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया फाइनल डिविडेंड 194 रुपीज़ का एंड उसके साथ ही साथ में यहाँ पे स्पेशल डिविडेंड भी अनाउंस कर दिया 183 रुपीज़ का। तो टोटल जो डिविडेंड कंपनी ने अनाउंस किया वो 377 रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से किया है। एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ अप्रैल की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ अप्रैल की। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ अप्रैल से पहले पहले परचेस करना होगा। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.